Hello friends, मैं हूं PROFESSOR SIKANDER NEGI। आज हम डिस्कस करेंगे World Trade Organization यानी विश्व व्यापार संगठन। इस टॉपिक में हम जो मेनली डिस्कस करेंगे what is WTO, about WTO, history of GATT and WTO, objectives and functions of WTO, membership of WTO, structure, WTO ministerial conference, impact of World Trade Organization, World Trade Organization's agenda and its justification, WTO challenges, future of WTO and last हम जो डिस्कस करेंगे the conclusion. First of all we know what is WTO. WTO stands for World Trade Organization. The World Trade Organization is the only global international organization dealing with the rules of trade between nations. At its heart is the WTO agreement negotiated and signed by the bulk of the world's trading countries and ratified confirmation in their parliaments. The goal is to help producer of the goods and services, exporters and importers conduct their business. WTO का अर्थ है विश्व व्यापार संगठन। विश्व व्यापार संगठन एकमात्र वैश्विक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो राष्ट्रों के बीच व्यापार के नियमों से निपटता है। इसके दिल में दुनिया के व्यापारिक देशों के थोक द्वारा WTO समझौते, बातचीत और हस्ताक्षर किए गए हैं और उनके संसद में पुष्टि यानी कंफर्मेशन की गई है। लक्ष्य माल और सेवाओं निर्यातकों यानी target goods and services exporters के उत्पादकों की मदद करना है और आयातक अपना व्यवसाय संचालित करते हैं। अबाउट WTO formation यानी इसका गठन 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को हुआ था। अगर हम इसके टाइप यानी इसके प्रकार की बात करें, इंटरनेशनल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन यानी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संगठन, इसका जो हेडक्वार्टर है यानी मुख्यालय स्विट्जरलैंड का जिनेवा शहर है। अगर हम मेंबर कंट्रीज़ की बात करें तो वर्तमान में इसके एक सौ चौंसठ देश इसके सदस्य है।
इसमें जुड़ने वाला जो न्यूली जो कंट्री है वो अफगानिस्तान है। इसका जो ऑफिशियल लैंग्वेजेस है अंग्रेज़ी, French and Spanish. Director general की बात करें, वर्तमान में इसके महानिदेशक रोबर्टो आजेवाडो है। अगर हम बजट की बात करें 2018 में एक सौ सतानवे पॉइंट टू मिलियन स्विस फ्रैंक, लगभग 209 मिलियन अमेरिकी डॉलर। स्टाफ वर्तमान में इसमें 640 है। विश्व व्यापार संगठन का पहला सम्मेलन दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे में सिंगापुर में हुआ था। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं history of GATT and WTO, यानी गेट और विश्व व्यापार संगठन का इतिहास। WTO के गठन से पहले गेट यानी general agreement on tariff and trade के तहत कई बार वार्ताएं यानी टॉक्स हुई। इनमें सितंबर 1986 में उरुग्वे मंत्रिस्तरीय बैठकें काफ़ी महत्वपूर्ण थी। उरुग्वे दौर में कई जटिल मुद्दों यानी कॉम्प्लेक्स इश्यूज पर बातचीत हुई, पर इनके केंद्र में यानी इसके जो सेंटर में अमेरिका, यूरोपीय संघ और Japan का प्रस्ताव था, जिसके माध्यम से ये गेट फ्रेमवर्क में बदलाव लाकर अंतर्राष्ट्रीय निवेश को सरकारों से नियंत्रण मुक्त करना चाहते थे। उरुग्वे दौर आठ वर्षों यानी उन्नीस सौ छियासी से उन्नीस सौ चौरानवे तक चलता रहा। इस दौरान व्यापार उदारीकरण वैश्वीकरण के नए अवतार के रूप में उभरा। औद्योगिक प्रशुल्क और गैर प्रशुल्क अवरोधों को हटाकर गेट ने व्यापार उदारीकरण को आसान बनाया। उरुग्वे दौर इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि इसने व्यापार एजेंडे में औद्योगिक माल यानी industrial goods के साथ साथ कृषि उत्पादों के व्यापार, सेवाओं का निजीकरण, भौतिक संपदा यानी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी अधिकारों की सुरक्षा को भी शामिल कर दिया। इसके साथ साथ कॉर्पोरेट मुनाफे में जो ऑब्स्टिकल्स पैदा करने वाले राष्ट्रीय कानून और विनिमय को सफलतापूर्वक सीमित किया गया। दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे तक एक विस्तृत प्रारूप तैयार कर लिया गया, जिसे फाइनल एक्ट या डंकल प्रारूप के नाम से भी जाना गया। इसका नाम आर्थर डंकल 1980 से उन्नीस सौ तिरानवे के ऊपर पड़ा, जो उस वक्त गेट के महानिदेशक यानी डायरेक्टर ऑफ जनरल थे। अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे में मार्किश यानी मोरक्को के मंत्रिस्तरीय सम्मेलन में इस फाइनल एक्ट को औपचारिक यानी फॉर्मल रूप से एक्सेप्ट कर लिया गया। इस प्रकार 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे से WTO अस्तित्व में आया और इसने गेट की जगह ले ली। WTO समझौते का मकसद व्यापार के ऑब्स्टेकल्स को दूर करना था और स्थितियां पैदा करनी थी जिसमें बड़े कॉर्पोरेट पूरे विश्व में व्यापार कर सके। इसमें माल के व्यापार के लिए प्रशुल्क जो ऑब्स्टेकल को दूर करना शामिल था।
गैर प्रशुल्क व्यापार अवरोधों में स्वास्थ्य, पर्यावरण और श्रम कानून इत्यादि विषय शामिल है। WTO का गठन उन्नीस में हुआ, लेकिन पिछले 50 वर्षों से इसका स्वरूप General Agreement on Tariff and Trade के माध्यम से धीरे धीरे तैयार हो रहा था। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जुलाई 1944 में अमेरिका के न्यू हैम्पशायर में संयुक्त राष्ट्र मौद्रिक और वित्तीय सम्मेलन हुआ। इसे ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के नाम से भी जाना जाता है। इस सम्मेलन का आयोजन अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा और वित्तीय व्यवस्था को रेगुलेट करने के लिए किया गया था। इसमें 44 कंट्री से 730 प्रतिनिधियों ने भाग लिया। इस सम्मेलन के परिणाम स्वरूप रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट के लिए अंतर्राष्ट्रीय बैंक यानी विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ का गठन हुआ। तत्पश्चात ये तय किया गया कि अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहकारिता के लिए एक तीसरी संस्था का गठन किया जाएगा। मार्च 1948 को हवाना यानी क्यूबा में आयोजित व्यापार और रोजगार पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संगठन यानी ITO International Trade and Organization की स्थापना को लेकर चर्चा हुई। यह तीसरा ब्रेटन वुड्स संस्था था और बहुपक्षीय व्यापार व्यवस्था की देखरेख के लिए इसे निर्णय लेने और विवाद निपटान यानी डिस्प्यूट सेटलमेंट के लिए ज़रूरी शक्तियाँ भी देने का प्रस्ताव था। लेकिन 1950 में अमेरिका की सीनेट ने यानी वहाँ की संसद ने हवाना चार्टर को मानने से इनकार कर दिया। इस प्रकार आईटीबीओ यानी World Trade Organization बनने से पहले ही ख़त्म हो गया। जिस वक्त आईटीओ के प्रारूप पर बातचीत हो रही थी और देश ये विचार कर रहे थे कि वे इस संगठन के साथ जुड़ेंगे या नहीं, उसी वक्त 23 कंट्री के प्रतिनिधियों ने जिनेवा में गेट के रूप में अंतिम समझौता यानी प्रोविजनल एग्रीमेंट अपनाया। इसका उद्देश्य सफलतापूर्वक व्यापार का उदारीकरण और मुक्त व्यापार के सिद्धांत पर आधारित विश्व बाजार स्थापित करने के लिए आयात और यानी इंपोर्ट एक्सपोर्ट जो टैरिफ को कम करने का था। इसे अस्थायी बहुपक्षीय समझौते का मुख्य लक्ष्य अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ावा देने का था और साथ ही 1930 के महामंदी यानी ग्रेट डिप्रेशन के दौर के लिए गए संरक्षणवादी उपायों से हुए नुकसान की भरपाई करना था। इस समझौते को 1 जनवरी 1948 से लागू किया जाना था और ये तभी तक रहता जब तक आईटीओ की स्थापना नहीं हो जाती। वर्ष उन्नीस में WTO के गठन तक अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को संचालित करने वाला यह एकमात्र बहुपक्षीय उपकरण था।
गेट समझौता ये फोर्सिबल नहीं था। संयुक्त राज्य अमेरिका और अन्य राष्ट्रों ने गेट को इस शर्त पर स्वीकार किया कि इसके प्रावधान अभी तक यानी फोर्सेबल होंगे, जब तक कि वे देश के मौजूदा कानून के साथ असंगत ना हो। इसे अंतिम प्रयोग का प्रोटोकॉल यानी प्रोटोकॉल ऑफ प्रोविजनल एप्लीकेशन कहा गया। इस शर्त पर स्वीकार किया गया कि इसके प्रावधान तभी तक फोर्सिबल होंगे जब तक वे देश के मौजूदा कानून के साथ असंगत ना हो। इसे अंतिम प्रयोग का प्रोटोकॉल यानी प्रोटोकॉल ऑफ प्रोविजनल एप्लीकेशन कहा गया। गेट के तत्वावधान में हुए आठवें दौर की वार्ता उन्नीस सौ छियासी से उन्नीस सौ चौरानवे के फलस्वरूप एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को विश्व व्यापार संगठन का जन्म हुआ, जिसे उरुग्वे दौर के नाम से जाना जाता है। इससे पहले गेट केवल वस्तुओं के व्यापार तक सीमित था। उरुग्वे दौर की वार्ता में नई समझौते पर भी बातचीत हुई, जिनमें सेवा व्यापार का आम समझौता और बौद्धिक संपदा यानी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के व्यापार से जुड़े पहलुओं पर समझौता अब मूल संगठन विश्व व्यापार संगठन में शामिल हो गए। नेक्स्ट है, WTO ने गेट का स्थान क्यों लिया? गेट सिर्फ नियमों एवं बहुपक्षीय समझौता यानी बाइलेटरल एग्रीमेंट का संग्रह था, जिसे संस्थागत ढांचे का अभाव था। गेट उन्नीस सौ सैंतालीस को समाप्त कर दिया गया और WTO ने गेट उन्नीस सौ चौरानवे के रूप में इसके प्रावधानों को संरक्षित रखा तथा माल व्यापार संचालित करना जारी रखा। सेवाओं के व्यापार एवं बौद्धिक संपदा अधिकारों यानी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के जो राइट्स को सामान्य गेट नियमों द्वारा कवर नहीं किया गया था। गेट ने परामर्श एवं विवाद समाधान प्रदान किया यानी डिस्प्यूट सेटलमेंट प्रदान किया। यदि कोई गेट का जो पार्टी है ये माने कि किसी अन्य गेट पार्टी ने उसे व्यापारिक क्षति पहुंचाई है तो यह उस पार्टी को गेट विवाद निपटाने का आह्वान करने की अनुमति प्रदान करता था। गेट ने व्यापक विशेषताओं यानी ब्रॉड स्पेसिफिकेशन के साथ एक विवाद प्रक्रिया निर्धारित नहीं की थी, जिसके परिणाम स्वरूप इसमें समय सीमा, विवाद पैनल की स्थापना में शिथिलता तथा गेट का पार्टी द्वारा किसी पैनल रिपोर्ट पर स्वीकृति संबंधी अभाव थे। इसने गेट को एक कमजोर विवाद निपटान तंत्र के रूप में स्थापित कर दिया। नेक्स्ट है objectives of World Trade Organization यानी विश्व व्यापार संगठन का उद्देश्य। विश्व व्यापार संगठन के समझौते लंबे और जटिल होते हैं क्योंकि इनका पाठ कानूनी होता है और ये गतिविधियों की व्यापक रेंज को कवर करते हैं, लेकिन कई सरल मौलिक सिद्धांत भी इन सभी दस्तावेजों में होते हैं। ये सिद्धांत बहुपक्षीय व्यापार यानी मल्टीलेटरल ट्रेड प्रणाली की नींव है।
एक देश को अपने व्यापार भागीदारों के बीच भेदभाव नहीं करना चाहिए और इसे अपने और विदेशी उत्पादों, सेवाओं और नागरिकों के बीच भी भेदभाव नहीं करना चाहिए। व्यापार को प्रोत्साहित करने के लिए सबसे स्पष्ट तरीकों में से एक है, यानी ट्रेड बैरियर्स को कम करना। इन बैरियर्स में शामिल है सीमा शुल्क या टैरिफ और आयात प्रतिबंध यानी रिस्ट्रिक्शन, प्रतिबंध या कोटा, एंटी डंपिंग शुल्क जो मात्रा को चुनिंदा तरीके से रिस्ट्रिक्ट करता है। विदेशी कंपनियों, निवेशकों और सरकारों को व्यापार ऑब्स्टेकल्स को मनमाने ढंग से नहीं बढ़ाया जाना सुनिश्चित करना चाहिए। स्थिरता एवं प्रेडिक्टेबिलिटी के साथ निवेश प्रोत्साहित होता है, रोजगार के अवसर बनते हैं और उपभोक्ता प्रतिस्पर्धा का पूरी तरह से लाभ पसंद और कम कीमत उठा सकते हैं। अनुचित प्रथाओं यानी अनफेयर प्रैक्टिसेस को डिस्करेज करना, जैसे बाजार में अपनी हिस्सेदारी बढ़ाने के लिए निर्यात सब्सिडियों और डंपिंग उत्पादकों की लागत कम करना मुद्दे जटिल है और नियम क्या सही है क्या गलत है की स्थापना करने की कोशिश करते हैं और सरकारें कैसी प्रतिक्रिया करती है, खासकर अनुचित व्यापार द्वारा हुए नुकसान की भरपाई के लिए अतिरिक्त आयात शुल्क लेकर। एंड लास्ट है WTO के समझौते सदस्यों को न सिर्फ पर्यावरण बल्कि जन स्वास्थ्य, पशु स्वास्थ्य एवं ग्रह के स्वास्थ्य के संरक्षण के उपाय करने की अनुमति देते हैं। हालांकि ये उपाय राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार दोनों ही पर ही एक तरीके से लागू किए जाना चाहिए। नेक्स्ट है world trade organization functions. First है WTO का संचालन उसके सदस्य देशों की सरकारें करती है। सभी प्रमुख फैसले पूर्ण सदस्यों द्वारा, चाहे वो मंत्रियों जो आमतौर पर दो वर्ष में कम से कम एक बार बैठक करते हैं या उनके राजदूत या प्रतिनिधियों द्वारा जो जिनेवा में नियमित रूप से बैठक करते हैं, ये किया जाता है। WTO अपने सदस्य देशों द्वारा संचालित है। अपनी गतिविधियों को समन्वित करने के लिए ये बिना अपने सचिवालय द्वारा काम नहीं कर सकता। सचिवालय में 600 से अधिक कर्मचारी काम करते हैं और इनमें वकील, अर्थशास्त्री, स्टैटिस्टिशियन और संचार विशेषज्ञ होते हैं जो WTO के सदस्यों को अन्य बातों के अलावा दैनिक आधार पर वार्तालाप प्रक्रिया के सुचारू होने और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के नियमों को सही तरह से लागू करना सुनिश्चित करता है। सेकंड है बिजनेस टॉक्स यानी व्यापार वार्ता।
WTO समझौते वस्तुओं, सेवाओं और बौद्धिक संपदा यानी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को कवर करते हैं। यह उदारीकरण के सिद्धांतों और अनुमित अपवादों यानी परमिटेड एक्सेप्शन की व्याख्या करते हैं। इसमें व्यक्तिगत देशों की कम सीमा शुल्क, टैरिफ और अन्य व्यापार बाधाओं के यानी बैरियर्स के प्रति प्रतिबद्धता एवं सेवा बाजार को खोलने एवं उसे खुला रखने शामिल है। विवादों के निपटाने के लिए यह प्रक्रिया का निर्धारण करते हैं। ये समझौते स्थायी नहीं होते हैं। समय समय पर इन पर भी फिर से बातचीत की जाती है और पैकेज में नए समझौते जोड़े जा सकते हैं। नवंबर 2001 में दोहा यानी कतर में WTO के व्यापार मंत्रियों द्वारा शुरू किए गए दोहा विकास एजेंडे के तहत अब कई समझौते किए जा चुके हैं। नेक्स्ट है इम्प्लीमेंटेशन ऑफ मॉनिटरिंग यानी कार्यान्वयन और निगरानी। WTO समझौते के तहत सरकारों को लागू कानूनों एवं अपनाए गए उपायों के बारे में WTO को सूचित कर अपनी व्यापार नीतियों को ट्रांसपेरेंसी बनाने की आवश्यकता होती है। WTO के कई परिषद और समितियां इस बात को सुनिश्चित करती है कि नियमों का पालन किया जा रहा है या नहीं और WTO के समझौते का कार्यान्वयन उचित तरीके से हो रहा है या नहीं। समय समय पर WTO के सभी सदस्यों की व्यापार नीतियों और प्रथाओं की समीक्षा की जाती है। प्रत्येक समीक्षा में संबंधित देश और WTO सचिवालय द्वारा दी गई रिपोर्ट होती है। नेक्स्ट है डिस्प्यूट रेजोल्यूशन यानी विवादों का निपटारा। विवाद निपटान समझौते के तहत व्यापार संबंधी झगड़ों का समाधान करने की WTO की प्रक्रिया नियमों को लागू करने और व्यापार प्रवाह का सुचारू होना सुनिश्चित करने के लिए महत्वपूर्ण है। अगर किसी देश या किन्हीं देशों को लगता है कि समझौते के तहत उनके अधिकारों का उल्लंघन किया जा रहा है तो वे विवाद को WTO में पेश करते हैं। विशेष रूप से नियुक्त किए गए स्वतंत्र विशेषज्ञों द्वारा किए गए फैसले समझौते की व्याख्या और अलग-अलग देशों की प्रतिबद्धताओं पर आधारित होते हैं। नेक्स्ट है बिल्डिंग बिजनेस एंड कैपेसिटी यानी व्यापार क्षमता का निर्माण। WTO के समझौते में विकासशील देशों के लिए विशेष प्रावधान होते हैं। इसमें समझौते और प्रतिबद्धताओं को लागू करने के लिए अधिक समय, उनके व्यापार अवसरों को बढ़ाने के लिए उपाय और उनके व्यापार क्षमता के निर्माण, विवादों से निपटने और तकनीकी मानकों को लागू करने में मदद करने के लिए समर्थन देना शामिल है। WTO सालाना विकासशील देशों के लिए तकनीकी मिशनों का आयोजन करता है। साथ ही यह सरकारी अधिकारियों के लिए जिनेवा में हर वर्ष पाठ्यक्रमों का आयोजन भी करता है। विकासशील देशों को उनके व्यापार में विस्तार के लिए ज़रूरी कौशल एवं रिकंस्ट्रक्शन के विकास हेतु व्यापार के लिए सहायता यानी एड फॉर ट्रेड प्रदान करता है। एंड लास्ट, आउटरीच। WTO सहयोग को बढ़ाने के लिए संस्था की गतिविधि गतिविधियों के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए गैर सरकारी संगठनों, सांसदों, अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठनों, मीडिया और आम जनता से WTO के अलग अलग पहलुओं एवं चालू दोहा वार्ता पर नियमित तौर पर बातचीत करता है। Next, how to join the World Trade Organization accession process, यानी WTO में शामिल होने की कौन कौन से प्रोसीजर है, इसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। कोई भी राज्य या सीमा शुल्क क्षेत्र जिसकी व्यापार नीतियों के संचालन में पूर्ण स्वायत्तता है, वो विश्व व्यापार संगठन में शामिल हो सकता है, लेकिन विश्व व्यापार संगठन के सदस्यों को शर्तों पर सहमत होना चाहिए। मोटे तौर पर आवेदन चार चरणों से गुजरता है। तो सबसे पहले हमें अपने बारे में बताओ। सदस्यता के लिए आवेदन करने वाली सरकार को अपने व्यापार और आर्थिक नीतियों के सभी पहलुओं का वर्णन करना पड़ता है जो WTO समझौते पर असर डालते हैं। इसे WTO को एक ज्ञापन में प्रस्तुत किया जाता है जिसमें देश के आवेदन के साथ काम करने वाली पार्टी द्वारा जांच की जाती है। ये कार्यबल सभी WTO सदस्यों के लिए खुले होते हैं। दूसरा, हमारे साथ व्यक्तिगत रूप से काम करें जो आपको पेश करना है। जब कार्यदल ने सिद्धांतों और नीतियों पर पर्याप्त प्रगति की है तो भावी नए सदस्य और व्यक्तिगत देशों के बीच समानांतर द्विपक्षीय वार्ता शुरू होती है। वे द्विपक्षीय है क्योंकि विभिन्न देशों के अलग अलग व्यापारिक हित हैं। ये वार्ता टैरिफ दरों और विशिष्ट बाजार पहुंच प्रतिबद्धताओं और वस्तुओं और सेवाओं में अन्य नीतियों को कवर करती है। नई सदस्य की प्रतिबद्धताएं सामान्य गैर भेदभाव नियमों के तहत सभी WTO सदस्यों के लिए समान रूप से लागू करने के लिए है, भले ही वे द्विपक्षीय रूप से बातचीत कर रहा हो। दूसरे शब्दों में वार्ता से लाभ का निर्धारण होता है और अन्य WTO सदस्यों अन्य नए सदस्यों के शामिल होने की उम्मीद कर सकते हैं। यह कहा गया है कि कुछ मामलों में वार्ता लगभग बहुपक्षीय व्यापार वार्ता के पूरे दौर के रूप में बड़ी है। थर्ड, सदस्यता की शर्त का मसौदा तैयार करें, यानी सदस्य की शर्तों का ड्राफ्ट तैयार करें। एक बार जब काम करने वाली पार्टी ने आवेदक के व्यापार शासन की अपनी परीक्षा पूरी कर ली है और समानांतर द्विपक्षीय बाजार पहुंच वार्ता पूरी हो गई है, तो तो काम करने वाली पार्टी परिग्रहण की शर्तों की अंतिम रूप देती है। ये एक रिपोर्ट में एक मसौदा सदस्य संधि और सदस्य के प्रति प्रतिबद्धताओं की सूचियों में दिखाई देते हैं। अंत में निर्णय। अंतिम पैकेज रिपोर्ट, प्रोटोकॉल और प्रतिबद्धताओं की सूची से मिलकर WTO जनरल काउंसिल या मंत्रिस्तरीय सम्मेलन में प्रस्तुत किया जाता है। यदि WTO के दो तिहाई सदस्य बहुमत के पक्ष में मतदान करते हैं तो आवेदक प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर करने और संगठन में प्रवेश करने के लिए स्वतंत्र है। कई मामलों में देश की अपनी संसद या विधायिका को सदस्यता पूरी होने से पहले समझौते की पुष्टि करनी होती है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं स्ट्रक्चर ऑफ WTO यानी WTO की संरचना। फर्स्ट है मिनिस्टर काउंसिल यानी मंत्रिस्तरीय सम्मेलन। इसमें सभी सदस्य देशों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मंत्री होते हैं। ये WTO का शासी निकाय है। ये संगठन की रणनीतिक दिशा तय करने और अपने अधिकार क्षेत्र के तहत समझौते पर सभी अंतिम निर्णय लेने के लिए जिम्मेदार होते हैं। नेक्स्ट है जनरल काउंसिल। इसमें सभी सदस्य देशों के वरिष्ठ प्रतिनिधि आमतौर पर राजदूत स्तर के होते हैं। ये WTO के रोजाना कारोबार यानी डेली बिजनेस और प्रबंध की देखरेख के लिए जिम्मेदार होता है। व्यवहार में ज़्यादातर मामलों के लिए यह WTO का फैसला करने वाला मुख्य अंग है। नीचे वर्णित निकायों में से कई सीधे जनरल काउंसिल को रिपोर्ट करते हैं। Third, the trade policy and review body यानी व्यापार नीति समीक्षा निकाय। इसमें भी WTO के सभी सदस्य होते हैं और ये Uruguay Round के बाद बने व्यापार नीति समीक्षा तंत्र की देखरेख करता है। ये सभी सदस्य देशों की व्यापार नीतियों की आवधिक समीक्षा करता है। नेक्स्ट है डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी यानी विवाद निपटान निकाय। जिन देशों के बीच व्यापार संबंधी कोई विवाद होता है तो वे इसी निकाय के सामने अपील करने मांगते हैं। इसमें भी WTO के सभी सदस्य होते हैं। ये सभी WTO समझौते के विवाद समाधान प्रक्रिया के कार्यान्वयन और प्रभावशीलता एवं WTO विवादों पर दिए गए फैसलों के कार्यान्वयन की देखरेख करता है। Next, the council on trade in goods and trade in services यानी वस्तुओं एवं सेवाओं में व्यापार पर परिषद। यह जनरल काउंसिल के जनादेश के तहत काम करती है और इसमें सभी सदस्य देश शामिल होते हैं। ये वस्तुओं जिसमें कपड़ा और कृषि जैसे और सेवाओं में व्यापार पर हुए एक आम एवं विशेष समझौते के विवरण की समीक्षा के लिए तंत्र प्रदान करते हैं। WTO का सचिव और महानिदेशक जिनेवा में निवास करते हैं। सचिवालय जिसमें अब सिर्फ 550 लोग काम करते हैं और संगठन के सभी पहलुओं का के संचालन का प्रशासनिक कार्य संभालते हैं। सचिवालय के पास कानूनी निर्णय लेने की कोई शक्ति नहीं है, लेकिन ऐसा करने वालों को यह महत्वपूर्ण सेवा एवं परामर्श प्रदान करते हैं। नेक्स्ट, एपलेट बॉडी यानी अपीलीय निकाय। अपीलीय निकाय की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में अनुच्छेद सतारह के विवाद निपटान संचालित करने वाली प्रक्रियाओं एवं नियमों की समझ के तहत की गई थी। विवाद समाधान निकाय अपीलीय निकाय में सेवा देने हेतु चार साल की अवधि के लिए व्यक्तियों की नियुक्ति करता है। ये सात व्यक्तियों का एक स्थायी निकाय है जो WTO के सदस्यों द्वारा लाए गए विवादों में पैनलों द्वारा जारी की गई रिपोर्ट की अपील पर सुनवाई करता है। अपीलीय निकाय एक पैनल के कानूनी निर्णय एवं निष्कर्षों को बरकरार रख सकता है, संशोधित कर सकता है अथवा पलट सकता है। अपीलीय निकाय की रिपोर्ट को एक बार विवाद निपटान निकाय द्वारा अपनाए जाने के बाद विवाद का सामना करने वाले पक्षों को अपनाना होता है। अपीलीय निकाय जिनेवा यानी स्विट्जरलैंड में है। Next, commodity trade general council, commodities council यानी वस्तु व्यापार महापरिषद, वस्तु परिषद। प्रशुल्क एवं व्यापार पर सामान्य समझौता में अंतर्राष्ट्रीय माल व्यापार शामिल होता है। गैट समझौते के कामकाज की जिम्मेदारी माल व्यापार महापरिषद की होती है, जिसमें सभी WTO सदस्य देश के प्रतिनिधि होते हैं। माल व्यापार परिषद की विशिष्ट विषयों से संबंधित समितियां होती है, जिनमें कृषि, बाजार पहुंच, स्वच्छता एवं पादप संबंधी स्वच्छता, विशेषकर कृषि में पौधे की बीमारियों के नियंत्रण के उपाय, व्यापार में तकनीकी बाधा या ऑब्स्टिकल्स, सब्सिडी जैसे उपाय, मूल के नियम, बाजार अवमूल्यन रोधी उपाय, आयात लाइसेंस, व्यापार से संबंधित निवेश के उपाय, सुरक्षा उपाय, व्यापार सुविधा, सीमा शुल्क मूल्यांकन। इन समितियों में सभी सदस्य देश होते हैं। नेक्स्ट है service business general council, service council. यह महापरिषद के मार्गदर्शन से संचालित होते हैं एवं सेवा व्यापार में सामान्य समझौते यानी general agreement on trade in services GATS के कार्यों के संचालन तथा अपने अन्य उद्देश्य प्रति जिम्मेदार होती है। यह सभी WTO सदस्यों के लिए खुली होती है एवं आवश्यकता अनुसार सहायक निकाय बन सकती है। वर्तमान में परिषद ऐसे चार सहायक निकायों के कामकाज की देखरेख करती है, जिसमें वित्तीय सेवाओं के व्यापार पर समिति यह वित्तीय सेवाओं में व्यापार से संबंधित मामलों पर चर्चा करती है एवं परिषद द्वारा विचार करने हेतु प्रस्ताव एवं सिफारिशें तैयार करती है। विशिष्ट प्रतिबद्धताओं पर समिति, घरेलू विनिमय पर कामकाज करने वाला पक्ष, गेट्स नियमों पर काम करने वाला पक्ष। नेक्स्ट है बौद्धिक संपदा अधिकार के व्यापार संबंधित पहलुओं के लिए परिषद यानी ट्रिप्स परिषद। यह बौद्धिक संपदा यानी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के व्यापार संबंधी पहलुओं पर समझौते के कार्यान्वयन की निगरानी करती है। यह एक ऐसा मंच प्रदान करता है जिसमें विश्व व्यापार संगठन के सदस्य बौद्धिक संपदा मामलों पर परामर्श कर सकते हैं एवं ट्रिप समझौते में परिषद को सौंपी गई विशिष्ट उत्तरदायित्वों का वहन करते हैं। नेक्स्ट है ट्रिप्स एग्रीमेंट्स। कॉपीराइट एवं संबंधित अधिकारों, ट्रेडमार्क, भौगोलिक संकेतों यानी ज्योग्राफिकल इंडिकेशंस, औद्योगिक डिजाइन पेटेंट, एकीकृत सर्टिफिकेट, लेआउट डिजाइन तथा अप्रकाशित जानकारी हेतु न्यूनतम मानक निर्धारित करता है। बौद्धिक संपदा अधिकारों यानी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के परिवर्तन हेतु इनके उल्लंघन होने पर नागरिक कार्यों के माध्यम से सीमा पर कार्रवाई न्यूनतम मानक स्थापित करता है और कॉपीराइट चोरी एवं ट्रेडमार्क चोरी के संबंध में आपराधिक कार्रवाई करती है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं WTO ministerial कॉन्फ्रेंस यानी WTO के मंत्रिस्तरीय सम्मेलन। विश्व व्यापार संगठन की निर्णायक संस्था इसके सदस्य देश के मंत्रियों का सम्मेलन है, जिसकी दो वर्ष में बैठक होना अनिवार्य है। यह सम्मेलन बहुपक्षीय व्यापार समझौते के अंतर्गत किसी भी मामले पर निर्णय कर सकता है। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना के बाद से मंत्री स्तर के 11 सम्मेलन हो चुके हैं। हाल ही में दिसंबर 2017 में WTO का ग्यारहवां मंत्री स्तरीय सम्मेलन अर्जेंटीना की राजधानी ब्यूनस आयर्स शहर में आयोजित हुआ। WTO का पहला सम्मेलन सिंगापुर में दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे में हुआ था। यहाँ ये उल्लेखनीय है कि इन सम्मेलनों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण दोहा में संपन्न सम्मेलन को माना जाता है। दोहा मंत्रिस्तरीय सम्मेलन 2001 में एक व्यापक कार्य योजना यानी वर्क प्लान स्वीकार की गई थी, जिसे दोहा विकास एजेंडा कहा गया। इसके जरिए कुछ वार्ताएं प्रारंभ की गई तथा कृषि एवं अन्य सेवाओं पर कुछ निर्णय लिए गए जिन्हें लागू भी किया गया। दोहा विकास एजेंडा पर पूर्ण सहमति न बनने के कारण इसे लागू नहीं किया जा सका है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं WTO ministerial conference के वे meetings, dates and host country के बारे में। WTO का पहला कॉन्फ्रेंस 9 से 13 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे को सिंगापुर में हुआ था। सेकंड सम्मेलन 18 से 20 मई उन्नीस सौ अठानवे को स्विट्जरलैंड के जिनेवा में हुआ था। थर्ड सम्मेलन 30 नवंबर से 3 दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को अमेरिका के सिएटल में हुआ था। WTO का चौथा सम्मेलन 9 से 14 नवंबर 2001 को कतर के दोहा में हुआ था। पांचवा सम्मेलन 10 से 14 सितंबर 2003 को मेक्सिको के कानकुन में हुआ था।
WTO का छठवां शिखर सम्मेलन 13 से 18 दिसंबर 2005 को हांगकांग में हुआ था और WTO का सातवां शिखर सम्मेलन 30 नवंबर से 2 दिसंबर 2009 में स्विट्जरलैंड के जिनेवा में हुआ था। आठवां शिखर सम्मेलन 5 से 17 दिसंबर 2011 को स्विट्जरलैंड के जिनेवा में हुआ था। नौवां शिखर सम्मेलन 3 से 6 दिसंबर 2013 को इंडोनेशिया के बाली में हुआ था। दसवां शिखर सम्मेलन 15 से 18 दिसंबर 2015 को केन्या के नैरोबी में हुआ था। ग्यारह शिखर सम्मेलन 10 से 13 दिसंबर 2017 को अर्जेंटीना के ब्यूनस आयर्स में हुआ था। WTO की ग्यारहवीं बैठक अर्जेंटीना में आयोजित WTO की मंत्री स्तरीय ग्यारहवीं बैठक में कोई विशेष उपलब्धि नहीं हो सकी। एक और जहां अमेरिका ने खाद्य सब्सिडी के प्रस्ताव को ब्लॉक कर दिया, वहीं दूसरी ओर भारत ने ई कॉमर्स और निवेश जैसे विषयों पर अपना रुख कड़ा रखा। मत्स्य पालन की सब्सिडी को समाप्त करने का प्रस्ताव भी चीन और भारत की उपेक्षा के कारण पारित नहीं हो सका। WTO की बारहवीं मंत्रिस्तरीय बैठक दिसंबर 2020 में होने जा रही है। ये बैठक कजाकिस्तान के स्थान में आयोजित होगी। मध्य एशिया में इस प्रकार की बैठक पहली बार हो रही है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं World Trade Organization का प्रभाव। विश्व व्यापार संगठन और इसके समझौते का असर हर फाइनेंशियल एक्टिविटी पर होना है, चाहे वो कृषि हो, व्यापार सेवा हो या उत्पादन। WTO व्यवस्था से उन देशों को ज़्यादा लाभ मिलेगा जो चल रही वार्ता में अधिक चतुराई दिखा सकते हैं। जो सरकारें अपने उद्योगों और प्रभावित होने वाले समूहों से लगातार संपर्क में है, उन्हें ये जानने में सहूलियत यानी आसानी होगी कि वो बहुदेशीय वार्ताओं में अधिक से अधिक लाभ उठाने के लिए क्या और कैसे बातचीत किया जाए। विश्व व्यापार संगठन के अस्तित्व में आने से आर्थिक नीतियों के उदारीकरण और अंतर्राष्ट्रीयकरण की वकालत करने वाली विचारधाराओं ने न केवल मजबूत हुई बल्कि एक मजबूत कानूनी जामा पहन चुकी है। राष्ट्रों के लिए ये विचारधाराओं से अलग रास्ते पर चलना असंभव हो जाता है। जिन राष्ट्रों ने इसकी महत्व को समझ लिया है वो तेज़ी से अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धाओं में आगे बढ़ रहे हैं, विजय रहे हैं। जो राष्ट्र अभी भी इस पर बहस ही कर रहे हैं वे ना तो अपने उद्योगों का भला कर रहे हैं और ना ही अपने राष्ट्र का। विश्व समुदाय के लिए विश्व व्यापार संगठन इतना अधिक उपयोगी होते हुए भी अपनी मंजिल पाने में असफल रहा है। सफलता के मूल में कई कारण हो सकते हैं जिनका समाधान तलाशे बिना यह संगठन किसी निष्कर्ष पर नहीं पहुंच सकता। नेक्स्ट, विश्व व्यापार संगठन का एजेंडा और उसका औचित्य। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना के समय जो समझौते हुए उन्हें विश्व व्यापार संगठन का एजेंडा कहा जाता है। इन समझौते में विकसित देशों ने ये वादा किया था कि वे कृषि को दी जाने वाली अपनी सब्सिडी में भारी कमी करेंगे और विकासशील देश अपने कृषि उत्पादों को विकसित देशों में बेच पाएंगे। भारत सरकार द्वारा भी ये प्रचलित किया गया था कि भारत के फल, फूल, सब्जियां और अन्य नकदी फसलें विदेशों में बेचकर भारत के किसानों को भारी फायदा होगा। लेकिन पिछले 20 साल से अधिक वर्षों का अनुभव ये बताता है कि भारत के किसानों को विश्व व्यापार संगठन से कोई लाभ नहीं हुआ है। विकसित देशों ने अपनी सब्सिडी घटाने के बजाय चार गुनी बढ़ा दी है। यहाँ ये उल्लेखनीय है कि विकासशील देशों में विश्व व्यापार संगठन के समझौते को उनकी कृषि की बदहाली का मुख्य कारण माना जाता है। यही कारण है कि विश्व व्यापार संगठन के पिछले सम्मेलनों में विकसित देशों को विकासशील देशों की सरकारों का ही नहीं बल्कि जन संगठनों का भी भारी विरोध झेलना पड़ा। नेक्स्ट है चैलेंजेस ऑफ WTO यानी विश्व व्यापार संगठन की चुनौतियां। वर्ष 2001 में WTO सदस्यों ने दोहा विकास एजेंडा शुरू किया जो व्यापारिक नियमों के उद्गमन के लिए बड़ा प्रयास था। इसमें भाग लेने वाले देशों ने एक समझौते पर पहुंचने के लिए कई वर्ष बिता दिए तथा असफल रहे। वार्ता में एक मुख्य समस्या आम सहमति तक पहुंचने के लिए 150 से अधिक देशों में सहमति होने की कठिनाई थी। पिछले वार्ता दौर वर्ष उन्नीस सौ सतासी से वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे तक आयोजित Uruguay Round में संभावित प्रतिरोधक देशों को नवनिर्मित विश्व व्यापार संगठन में निष्कासित करने की चुनौती दी जा रही थी। एक बार सदस्य बन जाने के पश्चात इस युक्ति को दोहराया नहीं जा सकता। वर्ष 2017 में विश्व व्यापार संगठन मंत्रालयिक सम्मेलन ब्यूनस आयर्स किसी भी साधारभूत परिणाम के बिना समाप्त हो गया, क्योंकि एक सौ चौंसठ सदस्य निकाय आम सहमति बनाने में विफल रही। संयुक्त राज्य ने खाद्य सुरक्षा उद्देश्यों के लिए सरकारी स्टॉक होल्डिंग पर एक स्थायी समाधान अवरुद्ध कर दिया, जिसके परिणामस्वरूप ई कॉमर्स एवं निवेश सुविधा सहित नए मुद्दों पर भारत ने सख्त रुख अपनाया है। अमेरिका और यूरोपीय संघ के नेतृत्व में विकसित देशों ने WTO में बड़े पैमाने पर दबदबा बनाकर WTO में गतिरोध का रास्ता तलाशने का प्रयास किया, जिसमें WTO में प्रत्येक फॉर्मुलेशन में 70 से अधिक सदस्यों के साथ एमएसएमई शामिल है। यद्यपि WTO सर्वसम्मति से संचालित होता है, यहाँ तक कि एक बहुपक्षीय समझौते के लिए सभी सदस्यों के अनुमोदन की आवश्यकता होती है। इन समूहों का गठन WTO को बहुपक्षवाद पर अपना ध्यान केंद्रित करने से दूर करने के प्रयास के रूप में है। इसमें व्यापार से संबंधित बौद्धिक संपदा अधिकार यानी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क का संरक्षण क्रूर एवं अमानवीय है, जो स्वास्थ्य एवं मानव जीवन के मूल्य की अवहेलना करता है।
WTO ने फार्मास्यूटिकल कंपनियों के लिए लाभ के अधिकार का संरक्षण किया है, जो उप सहारा अफ्रीका जैसे क्षेत्रों में जहां एचआईवी एड्स से प्रतिदिन हजारों लोगों का मृत्यु हो जाती है। ये उन देशों के अपने लोगों के स्वास्थ्य के लिए जीवन रक्षक दवाइयाँ प्राप्त करने हेतु प्रयास के विरुद्ध है। यूएसए ने जानबूझकर अथवा नहीं अत्यधिक मांगों से जिन्हें पूरा करने के लिए कोई भी देश तैयार नहीं था, व्यापार वार्ता प्रक्रिया के दोहा राउंड को नष्ट कर दिया। ओबामा प्रशासन की प्राथमिकता एवं कमजोर होते हुए भी विश्व व्यापार संगठन की वार्ता को पुनर्जीवित करना नहीं बल्कि अपनी प्रतिद्वंदियों यूरोप और चीन को नियंत्रित करने के लिए अपने नए बनाए गए विकल्प यानी टीपीपी ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप पर ध्यान केंद्रित करना था। कई वर्षों से व्यापार विवाद के निपटारे के लिए बहुपक्षीय प्रणाली गहन जांच एवं निरंतर आलोचना के अधीन है। अमेरिका ने नए अपीलीय निकाय सदस्यों यानी न्यायाधीशों की नियुक्ति को व्यवस्थित रूप से अवरुद्ध कर दिया है और इसने WTO अपील तंत्र के काम में ऑब्स्टिकल डाली है। चीन व्यापारवाद व्यापार को प्रभावित करने की कोशिश करता है, विशेष रूप से निर्यात को प्रोत्साहित करने और आयात पर सीमा लगाकर। संयुक्त राज्य अमेरिका के एक तरफा प्रशुल्क उपायों का आक्रामक उपयोग और विश्व व्यापार संगठन के अर्थव्यवस्था के महत्वपूर्ण आधुनिक क्षेत्र में अपने विनियमों का विस्तार करने पर आम सहमति प्राप्त करने में असमर्थ विश्व व्यापार संगठन की आलोचना को सुदृढ़ करती है। नेक्स्ट है फ्यूचर ऑफ WTO यानी विश्व व्यापार संगठन का भविष्य। चूंकि WTO सर्वसम्मति आधारित है, इसलिए सभी एक सदस्यों के मध्य सुधारों पर एक समझौता करना बेहद मुश्किल होता है। इसके लिए एक संभावित तरीका नियमों के एक अन्य नए संग्रह पर समान विचार करने वाले देशों के समूह के साथ एक बहुपक्षीय समझौता करना हो सकता है, जो व्यापक WTO के लिए एक परिशिष्ट यानी पूरक के रूप में कार्य करता है। एंड now last conclusion, आज विश्व संरक्षणवाद व्यापार युद्ध जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन से गुजर रहा है। ब्रेक्जिट वैश्विक अर्थव्यवस्था को संकुचित कर रहा है। भविष्य में विश्व व्यापार संगठन की भूमिका सेकेंड वर्ल्ड वॉर के अंत के बाद विकसित वैश्विक उदारीकरण आर्थिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ये वो समय है जब संयुक्त राज्य अमेरिका जैसे देश WTO से अलग होने की धमकी दे रहे हैं, जो WTO को निष्क्रिय बना रहा है, जिससे भारत और अन्य उभरती हुई अर्थव्यवस्थाएं जैसे ब्राज़ील, दक्षिण अफ्रीका आदि विकासशील देशों के हित की रक्षा कर मजबूत WTO के लिए एक मजबूत आधार प्रदान कर सकते हैं। This is right now end of the this video for the listening and thanks always, God bless all. Dear friends, अगर आप लोगों को मेरा लेक्चर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें।